आपने देश के हर रेलवे स्टेशन पर रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ को तैनात तो देखा ही होगा, लेकिन अब हम आपको तस्वीरों के माध्यम से बताने जा रहे हैं कि Ahmedabad के रेलवे स्टेशन पर क्या हो रहा है। Ahmedabad के रेलवे स्टेशन पर तैनात सुरक्षा बल का मिजाज कुछ बदला बदला सा है। आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्या कर रहे हैं आरपीएफ के जवान। तो आपको बताते हैं कि Ahmedabad रेलवे स्टेशन पर भीड़ पर नियंत्रण पाने के लिए अब रेलवे सुरक्षा बल के जवान अपनी नई सवारी पर सवार होंगे। आरपीएफ के जवान सेगवे पर गश्त लगाते हुए नजर आएंगे। जवानों की ये सवारी बैटरी से चलती है। इसके माध्यम से वो एक छोर से दूसरे छोर पर आसानी से पहुंच सकते हैं।
Ahmedabad में रेलवे पुलिस फोर्स को पहली बार सेगवे दिया गया है। आप देख सकते हैं कि रेलवे पुलिस फोर्स को ये सेगवे देने में आया है। ये टू व्हीलर सेगवे है जो बैटरी द्वारा संचालित है। मानने में आता है कि ये जो सेगवे है वो 700 मीटर का ये जो प्लेटफॉर्म है उस पे कंटिन्यूअस नियंत्रण करने के लिए, क्राउड मैनेज करने के लिए ये इनको दिया गया है ताकि ये जल्दी से उधर पहुंच सके। देख सकते हैं कि ये कैसे चलता है, दो पहिए का है ये और ये पूरा बैलेंस करना पड़ता है और वैसे ही ये सब बैलेंस करके आरपीएफ इसको चलाती है। और कहने में आता है कि एक महीने के अंदर इनको ये तालीम दी गई है जिन्होंने ये सीखा हुआ है और ये तकरीबन चार्ज होने के बाद 35 किलोमीटर जितना चलता है। यानी कह सकते हैं कि आरपीएफ को इसके यानी सेगवे के आने के बाद उनकी जो टाइम है वो टाइम मैनेजमेंट इजीली कर सकते हैं और साथ ही में कहीं से भी एकदम अच्छे जगह पर जल्दी से पहुंच भी सकते हैं और भीड़ को भी नियंत्रित ज़रूर से कर सकते हैं।
इन सेगवे से रेलवे सुरक्षा बल के जवान यात्रियों को बेहतर सहायता देने में सक्षम होंगे। पश्चिम रेलवे स्टेशन का ये दूसरा रेलवे स्टेशन है जहां सेगवे लगाए गए हैं। Ahmedabad से पहले मुंबई मंडल में सेगवे लगाए गए थे।